इजराइल के PM का फ़ोन आना बहुत बड़ी बात है। भारत के प्रधानमंत्री को हमेशा, इसके पहले भी जो PM थे उन्होंने कहा था कि हमारे गार्जियन हैं मोदी जी के लिए। तो ये ये भारत की तब से देखिए स्थित, और आज की रेट में आज भारत की स्थिति बहुत वो यहाँ के PM का नाम वर्ल्ड में बहुत ऊंचा। दूसरी आपको बता दें, इजराइल किसी भी देश से मदद मांगता नहीं, उल्टा देता है। दूसरा मोदी जी ने बोला क्या है, इजराइल के प्रधानमंत्री को धन्यवाद देता हूँ उनके फ़ोन कॉल और चल रही स्थिति पर अपडेट प्रदान करने के लिए। भारत के लोग इस मुश्किल घड़ी में इजराइल के साथ मजबूती से खड़े हैं। भारत आतंकवाद के सभी रूपों और व्यक्तियों की कड़ी और स्पष्ट रूप से निंदा करता है।
नमस्कार, स्वागत है आपका HDV News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। इजराइल पर हमास के हमले के बाद इजराइल और फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास के बीच लगातार जंग जारी है। इन सब के बीच बड़ी खबर यह है कि इजराइल के प्रधानमंत्री benjamin netanyahu ने अब प्रधानमंत्री narendra modi को कॉल किया है, यानी इस युद्ध के बीच pm modi को फोन कॉल किया गया है। क्या बातचीत दोनों नेताओं के बीच हुई है? सवाल यह है कि क्या benjamin netanyahu ने प्रधानमंत्री narendra modi से कोई मदद मांगी है? इस पूरे मुद्दे पर विस्तार से बातचीत करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी मेरे साथ हैं। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल यह है कि benjamin netanyahu ने जो pm modi को कॉल किया है, क्या कोई मदद मांगी गई है? क्योंकि अमेरिका पहले ही जो है मदद का ऐलान कर चुका है, लेकिन ये ये जो फोन कॉल पर बातचीत हुई है, इसको लेकर pm modi ने एक बार फिर से भरोसा जो है इजराइल को भरोसा दिलाया है कि वो दरअसल आतंक के खिलाफ इजराइल के साथ है। तो आपको क्या लगता है कि क्या बातचीत हुई होगी, क्या कोई मदद जो है इजराइल ने भारत से मांगी है?
देखिए, मैं बहुत क्लियर कर दूं कि इजराइल के PM का फ़ोन आना बहुत बड़ी बात है। आप समझ लीजिए, ये स्थिति है कि अमेरिका से वहाँ से ये हुआ कि यहूदी लोग इजराइल की ओर जाने लगे। अमेरिकन राष्ट्रपति ने कई बार उनको फ़ोन किया, इजराइल के राष्ट्र राष्ट्रपति को और प्रधानमंत्री को कई बार फ़ोन किया, अपने जहाजी बेड़ा भी भेज दिया और इतनी द्रुत गति से भेजा कि उनका जहाजी बेड़ा पहुंच भी गया। और आपको बतलाना है कि भारत के प्रधानमंत्री को फ़ोन करना, भारत के प्रधानमंत्री को हमेशा, इसके पहले भी जो PM थे उन्होंने कहा था कि हमारे गार्जियन हैं मोदी जी के लिए। तो ये ये भारत की तब से देखिए स्थिति, और आज की रेट में आज भारत की स्थिति बहुत वो यहाँ के PM का नाम वर्ल्ड में बहुत ऊंचा। दूसरी आपको बता दें, इजराइल किसी भी देश से मदद मांगता नहीं, उल्टा देता है। इजराइल ने स्वयं अपने यहाँ पानी निकाल लिया, अपने यहाँ ऑयल निकाल लिया, अपनी बंजर जगह पे रेगिस्तान में एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर मजबूत किया। और आप समझ लिए पूरे अरब में, पूरे रेगिस्तान में नीचे का पानी, ज़मीनी पानी नहीं था, इजराइल ने निकाल करके दिखा दिया, वहाँ खेती कर दी। तो जब इन्होंने मोदी जी को उन्होंने कहा है, फ़ोन किया, बहुत बड़ी बात। दूसरा मोदी जी ने बोला क्या है, मैं प्रधानमंत्री इजराइल के प्रधानमंत्री को धन्यवाद देता हूँ उनके फ़ोन कॉल और चल रही स्थिति पर अपडेट प्रदान करने के लिए। मतलब उन्होंने अपडेट भी बताई, इसका मतलब भारत की बहुत बड़ी वैल्यू की अपडेट बतलाई। अपडेट बताने के लिए भारत के लोग इस मुश्किल घड़ी में इजराइल के साथ मजबूती से खड़े हैं। भारत आतंकवाद के सभी रूपों और व्यक्तियों की कड़ी और स्पष्ट रूप से निंदा करता है। देख लीजिए क्या है कि वहाँ के, के मेन राष्ट्राध्यक्ष का फ़ोन आना और वो लगातार आप समझ लीजिए एक एक अपडेट देना, इससे भारत की वैल्यू पता चलती है। उन्होंने अपने प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी कहा कि भारत यहाँ पे पूर्णतः आपके साथ है, एक एक व्यक्ति आपके साथ। वहीं पे आपको दुखद बात बतलाना है, भारत के कुछ लोग जैसे जिस तरह से मुस्लिम काल अंग्रेजों काल में हुआ, यहाँ से काफ़ी लोग जो हैं वो विदेशियों को मदद करते रहे, वो पोजीशन आज आ गई, खासतौर से विपक्ष में आ गई कि प्रधानमंत्री का इस समय का जो भाषण है वो देश का भाषण हुआ, एज ए प्राइम मिनिस्टर या एज ए बीजेपी लीडर नहीं, और उनके विरोध में लोग बोल रहे हैं। अभी आईएनडीआई गठबंधन में Congress ने बोला और अभी रवीश कुमार ने बोला, जो बेहद निंदनीय। दूसरी आपको एक बात बतला दें, जो सबसे मुख्य बात यह है कि भारत के प्राइम मिनिस्टर के सपोर्ट करने के बाद यूएई अरब अमीरात जो है वो भी इजराइल के फेवर में आ गया और हमास की निंदा की भारत के प्रधानमंत्री ने की और उन्होंने भी निंदा की भारत के प्रधानमंत्री के बाद में। उसके बाद कतर ने भी निंदा कर दी और मोरक्को ने भी आप समझ लीजिए हमास की निंदा की है। यह है मोदी का प्रभाव। और आपको बताना है जो कुछ मुख्य देश थे वो खामोश हैं, चूँकि मोदी बोल दिए हैं, और तुर्की वगैरह खामोश हो गए, कई कंट्रियां अल्बेनिया का खामोश हो गई और इराक ईरान खामोश हो गए, वरना अभी तक सब लोग, सऊदी अरबिया भी अभी खामोश है टोटल। हालांकि स्टार्टिंग में उन्होंने अंदरूनी सपोर्ट किया, अब सऊदी अरब भी और कुवैत भी खामोश हो गया। मोदी जी की इतनी बड़ी वैल्यू। इसके पहले भी उन्होंने फ़ोन किया था, benjamin netanyahu के फ़ोन कॉल के बाद भी pm modi ने घोषणा की थी कि भारत और भारतीय इजराइल के साथ मजबूती से खड़े हैं। इसके पहले की बात है, ये तो आज इन्होंने किया। और इसके अलावा इजराइल के PM ने उन्हें इजराइल की मौजूदा स्थिति के बारे में बताया। pm modi ने हमास की आतंकी गतिविधियों की निंदा की और यह भी कहा कि मुश्किल घड़ी में हम भारत इजराइल को पूरा समर्थन देंगे। ये अभी दो दिन पहले मोदी जी ने कहा था। आपको एक चीज़ और क्लियर कर दें कि इजराइल ने ऐसा पैटर्न टैंक उतार दिया है जो दुनिया को नहीं मालूम है। उस तो उस पैटर्न टैंक के में जो आ, जो उसमें कवच लगा हुआ है वो किस धातु का है, कौन कौन सी उसमें धातु मिक्स है, ये किसी को नहीं मालूम। वो टैंक जो है अपने आप में वो छः सौ वो पैंसठ टन का है और टैंक में चार क्रूड्स लगे हुए हैं, मिसाइल्स वगैरह। उन टैंकों को उतार दिया जो वर्ल्ड का अपने आप का अलग टैंक है।
दूसरी आपको बताना है कि इस समय उन्होंने बहुत ज़बरदस्त फाइट शुरू कर दी, F thirty five fighter jet उतार दिया, हेलफायर और मर्कावा तोप को उतार दिया। यही चीज़ हुई थी तालिबान पे हुई थी कि तोप चींटी का मुकाबला नहीं कर सकती है, कि जिस समय वहाँ पे वो थे, तो अब उसके लिए क्या किया है इजराइल ने, अपनी पैदल सेना उतार दी है और डेढ़ लाख पैदल सैनिकों को, चूँकि ये चीज़ को इजराइल जानता था अच्छी तरह से कि तोप चींटी का मुकाबला नहीं कर सकती थी। यही गलती तालिबान में हुई थी, यही गलती यही गलती ईरान में, इराक युद्ध में हुई थी और यही गलती अमेरिका से हुई थी। मगर इजराइल ने क्या किया, इजराइल ने अपने पैदल उतार दिए हैं। तोप के अलावा आप समझ लीजिए इनके पास इतने अच्छे हथियारों के साथ अपने सैनिक, उन्होंने डेढ़ लाख सैनिक चारों, ये आपको बताने बिल्कुल वही पोजीशन होगी। वर्ल्ड के इतिहास में पहली बार, वर्ल्ड के इतिहास में पहली बार मिस्र की सेना को चारों तरफ से घेर लिया था। आज तक चारों तरफ से कोई सेना नहीं घेर पाई, तीन तरफ से घेरी गई है, चारों तरफ से घेर। वही पोजीशन इन्होंने नाकाबंदी कर दी गाजा पट्टी में, और जितने हमास के लोग हैं आप देख लीजिए चारों तरफ से घेर लिया। अगर ये वो उससे मिसाइल से भी अटैक कर रहे हैं तो चारों तरफ से इनके जो सैनिक हैं वो भी चारों तरफ से कवर कर रहे हैं, गली गली, एक एक घर घर, ताकि एक एक हमास का आतंकवादी पकड़ के मारे और वो ये युद्ध में जीतेंगे। मगर टाइम लगेगा, इतना आसान नहीं है कि दो चार घंटे का ये लड़ाई निश्चित तौर पे आप याद रखिए एक हफ्ते से ज़्यादा चलेगी, तब जा कर के कहीं। हकीकत यह है कि 30 स्थानों में से 22 स्थानों पे इजराइल ने कब्जा कर लिया, आठ जगह वास्तव में लड़ाई जारी है। और ये इजराइल का भी उनको इतना ना पता चल पाना, इतना बड़ा अटैक हो जाना सुबह तड़के, ये इजराइल की अगर देखा जाए पहली बार ऐतिहासिक सुरक्षा में ये कमी रही है कहीं ना कहीं।
तो इस पूरे मामले को लेकर वरिष्ठ पत्रकार अजय जी को आपने सुना कि उनकी राय यही है कि जिस तरीके से benjamin netanyahu ने प्रधानमंत्री narendra modi को कॉल किया है, ये दोनों देशों के जो नेताओं की साझेदारी है उसको दिखाता है कि किस तरीके से एक वर्ल्ड लीडर के तौर पर प्रधानमंत्री narendra modi उभरे हैं। तमाम वो देश जो कहीं ना कहीं इस पूरे युद्ध को लेकर इजराइल को आंखें दिखाने का काम कर रहे थे, लेकिन अब उन्होंने भी इस पर या तो चुप्पी साध ली है या फिर इस युद्ध को लेकर वो इजराइल का समर्थन करने पर मजबूर हो रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।